Hi guys, welcome to my YouTube channel Science and Technology. My name is Poonam. Today we are discussing a chapter Matter in in our surrounding. ठीक है, ये क्लास नाइन्थ क्लास का चैप्टर है, साइंस का चैप्टर नंबर वन। गाइस, मैंने इस वीडियो को दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। फर्स्ट पार्ट में मैं आपको इस चैप्टर का ब्रीफ बताऊंगी, मैटर क्या होता है, उसके क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, क्या कितने, अ, कितने करेक्टर्स, क्या Characteristics हैं, कितने पार्ट्स में डिवाइड है वो, ये सब बताऊंगी। और सेकंड पार्ट में मैं आपको इसके एनसीईआरटी के क्वेश्चन डिस्कस करूंगी, प्लस जो स्टूडेंट गवर्नमेंट जॉब के पढ़ रहे हैं, एसएससी के लिए पढ़ रहे हैं या फिर अपना जो बैंक, बैंक के लिए पढ़ रहे हैं, इस उसमें जो क्वेश्चन आ सकते हैं इस टॉपिक से रिलेटेड मैं वो डिस्कस करूंगी। ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट। ठीक है, तो यहाँ पे हम देखेंगे मैटर क्या होता है, व्हाट इज़ मैटर, मैटर की क्या डेफिनेशन है। Anything which occupy space and has mass is called matter. ठीक है, कोई भी ऐसा सब्सटेंस जिसके पास क्या है, स्पेस है, जिसके पास मास है और वो स्पेस ऑक्यूपाई करता है, वो क्या है, हमारा मैटर है। ठीक है, यहाँ पे मैं मास को और थोड़ा आपको बताऊंगी। मास क्या होता है, मास को हम मेजर करते हैं, उसकी जो एसआई यूनिट होती है वो होती है केजी। केजी जो है एसआई यूनिट होती है मास की। ठीक है, और मास जो है हमारा हर जगह कांस्टेंट रहता है, हमारा अर्थ में भी मास कांस्टेंट रहेगा, अगर हम मून में चले जाते हैं तभी भी जो है मास कांस्टेंट कांस्टेंट रहेगा। एग्जाम्पल क्या है मैटर के, जैसे हमारी बुक्स हो गई, हमारा स्टोन हो गया, एयर हो गया, ठीक है, चेयर हो गया, ये सब है एग्जाम्पल ऑफ मैटर। अपने घर में भी जो हम देखते हैं, जो बेड है और जो सोफ़ा है वो भी क्या है, मैटर है। क्यों? क्यों उनके वो उनके वो वो उनके पास भी मास है और वो जो है स्पेस ऑक्यूपाई भी करते हैं। सो ये these all are the example of matter. ठीक है, अब हम देखते हैं matter is a made up of particle. Matter किससे बना हुआ है? मैटर जो है पार्टिकल से बना हुआ है, स्मॉल स्मॉल पार्टिकल से मैटर बना हुआ है। ठीक है, characteristics of particle of matter. अब ये जो पार्ट, ये जो पार्टिकल है जिससे ये मैटर बना है, ठीक है, इसकी क्या है, कुछ Characteristics पढ़ेंगे हम, कुछ विशेषता है वो क्या है हम देख लेते हैं। Characteristics of particle of matter, first क्या Characteristics है, the particle of matter have a space between them. ठीक है, तो फर्स्ट क्या करेक्टरिस्टिक है, जो पार्टिकल्स हैं मैटर के उनके बीच में क्या है, काफ़ी ज़्यादा स्पेस है। ये हम और आगे आगे चल के जो है डिस्कस करेंगे with the help of example. अभी तो फिलहाल आप इतना समझ लो कि the particles of matter have a space between them. तो क्या है, ये जो मैटर है जिससे ये पार्टिकल बना है, इन पार्टिकल्स के बीच में क्या है, काफ़ी ज़्यादा स्पेस है। सेकंड क्या है हमारा, the particle of matter are continuously moving, ठीक, मीन्स ये जो मैटर है, मैटर के जो पार्टिकल्स हैं ये क्या हैं, कंटिन्यूसली जो है मूविंग करते रहते हैं। क्या करते रहते हैं, कंटिन्यूसली मूविंग, रेंडमली मूविंग करते रहते हैं। ये इसका सेकंड करेक्टर है। थर्ड करेक्टर क्या है, the particle of matter attract each, each other. जो मैटर है, मैटर के जो पार्टिकल हैं क्या करते हैं, एक दूसरे से अट्रैक्ट करते हैं। उन दोनों, उनके बीच में क्या कुछ फोर्स है जिसकी वजह से वो एक दूसरे से अट्रैक्ट होते रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम देखें आयरन प्लस मैग्नेट, ठीक है, जब आयरन और मैग्नेट को एकदम पास में लेके आते हैं तो क्या होता है, वो एक दूसरे से चिपक जाते हैं। वो क्यों चिपकते हैं, क्योंकि उन दोनों के बीच में क्या है, थोड़ी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं, sorry, the particle of matter having space between them, ठीक है। तो इसमें क्या बत-, इसमें जो अभी हमने पीछे पढ़ा Characteristics of Particles, उसके फर्स्ट जो था हमारा the particle of matter having space between them, ठीक है। तो particles of, of matter having a space between them, इसको हम जो है एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। इस एग्जाम्पल को परफॉर्म करने के लिए हमें कुछ कुछ मटेरियल की रिक्वायरमेंट है। लाइक हमें एक बिकर चाहिए, ठीक है, और वो बिकर जो है मेजरिंग होना चाहिए, लाइक उसमें लिखा होना चाहिए fifty M L, hundred M L, five M L, ठीक है। और एक हम स्पैचुला लेंगे, ठीक, spatula type of a spoon, और हम एक रॉड लेंगे और वाटर लेंगे प्लस सॉल्ट लेंगे, ठीक है। अब हम इसको, इस एक्टिविटी को परफॉर्म करेंगे। हमने क्या किया, हमने एक बिकर में फिफ्टी एम एल जो है वाटर डाला, ठीक है, फिफ्टी एम एल वाटर डाला। देन उसके बाद क्या किया हमने, फिफ्टी एम एल वाटर डालने के बाद उसमें वन स्पैचुला, वन स्पून जो है हमने सॉल्ट डाल दिया, ठीक है, सॉल्ट डाल दिया और फिर उसको हमने हिलाया, उसको अच्छे से हिलाया। उसके बाद हमने नोट किया, हमने स्टार्टिंग में देखा कि एट द स्टार्टिंग में जब हमने पानी इसमें डाला था तो हमने जो पानी डाला था वो फिफ्टी एम एल था, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, उसमें सॉल्ट ऐड किया, वन स्पून सॉल्ट ऐड किया और फिर उसको अच्छे से मिक्स किया। जब वो एकदम प्रॉपर मिक्स हो गया उसके बाद हमने इसकी जो है रीडिंग नोट करी कि वाटर लेवल जो पहले फिफ्टी था अब क्या वो इंक्रीज़ हुआ या नहीं हुआ। तो हमने क्या ऑब्जर्व किया, पहले जो वाटर फिफ्टी एम एल था उसके बाद भी सॉल्ट डालने के बाद भी जो है वो फिफ्टी एम एल ही रहा। तो गाइज़ आपने ये सोचा कि जो हमने सॉल्ट इसमें डाला वाटर के अंदर, सॉल्ट डालने से जो है वाटर लेवल इंक्रीज़ होना चाहिए था, ठीक है, वाटर लेवल क्या है इंक्रीज़ होना चाहिए था, बट वो इंक्रीज़ नहीं हुआ, तो वो उतना, उतना का उतना ही लेवल ही रहा, फिफ्टी एम एल है तो फिफ्टी एम एल ही रहा। तो ये जो सॉल्ट है हमने वाटर के अंदर डाला एग्जैक्टली गया कहाँ, वो कहाँ गया? ये जो हमने यहाँ पे बताया था आपको, the particle of matter having a space between them, ठीक है। तो वाटर क्या है? वाटर भी जो है हमारा मैटर है, ठीक है, वाटर भी मैटर है और वाटर के अंदर भी जो है काफ़ी सारे पार्टिकल्स हैं, ये लाइक हमारे पार्टिकल्स हैं काफ़ी सारे जिनके बीच में काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, ठीक है। तो जब हमने इसमें सॉल्ट डाला तो सॉल्ट भी क्या है, मैटर है, ठीक है। उसके जो पार्टिकल्स हैं वो वाटर के पार्टिकल्स में चले गए, क्योंकि वाटर के पार्टिकल्स में क्या था, स्पेस था, वो पार्टिकल्स जो है सॉल्ट के वाटर पार्टिकल, वाटर के पार्टिकल्स के साथ इंटरमिक्स हो गए, उसके अंदर चले गए, ठीक है। तो उससे क्या हुआ, वाटर लेवल जो है उतना का उतना ही रहा, फिफ्टी एम एल का फिफ्टी एम एल ही रहा, वो राइज नहीं हुआ, ठीक है। तो अब ये जो स्पेस है हम देखेंगे सॉलिड, लिक्विड और गैस में किस में सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। तो space between the particle maximum in gas, जो स्पेस होता है ये पार्टिकल्स का गैस में सबसे ज़्यादा होता है। गैस में लाइक ये पार्टिकल्स ऐसे होते हैं, काफ़ी स्पेस होता है इनके बीच में, लाइक ऐसे काफ़ी स्पेस होगा। और यही अगर हम, हम काफ़ी स्पेस है, ठीक है, तो मैक्सिमम इन गैस जो स्पेस है पार्टिकल्स का गैस में मैक्सिमम होता है, काफ़ी ज़्यादा होता है। यही अगर हम लिक्विड में देखते हैं तो लिक्विड में थोड़ा उससे कम होगा जितना हमारा गैस में था। गैस में तो काफ़ी ज़्यादा स्पेस था पार्टिकल टू पार्टिकल के बीच में, लेकिन लिक्विड में वो थोड़ा उससे कम होगा। लिक्विड में लाइक आपका ऐसे होगा, थोड़ा कम होगा, उतना स्पेस नहीं होगा, ठीक है। थोड़ा गैस से जो है स्पेस जो है लिक्विड में कम होगा पार्टिकल्स, पार्टिकल्स का। और मिनिमम इन सॉलिड, सॉलिड में बहुत कम होगा। सॉलिड में एकदम जो पार्टिकल होते हैं वो एकदम एक दूसरे से अट्रैक्ट ही रहते हैं, एक दूसरे से चिपके हुए ही रहते हैं, बहुत कम जो है इसमें स्पेस होता है, ठीक है। ये ऐसे इस टाइप का कुछ है जो पार्टिकल्स जो हैं सॉलिड में इस फॉर्म में रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, नेक्स्ट क्या करेक्टरिस्टिक था हमारा पार्टिकल्स का कि the particle of matter are continuously moving, मतलब जो मैटर है, जो हमारा मैटर है उसके जो पार्टिकल्स हैं वो क्या करते रहते हैं, कंटिन्यूसली मूविंग करते रहते हैं, रेंडमली वो मूव करते रहते हैं, ठीक है। जैसे हम एग्जांपल हम देखते हैं, हमारे घर में जब हम पूजा करते हैं और अगरबत्ती जलाते हैं, ठीक है, तो हम मंदिर में अगरबत्ती जला रहे होते हैं और उसकी फ्रेगनेंस जो है ऑल ओवर जो है रूम में फैल जाती है, ठीक है। तो वो कैसे होती है वो हम, हम देखेंगे, ठीक है। और ये एक, एक हम एग्जांपल ये देख लेते हैं और सेकंड एग्जांपल हम ये देखते हैं कि परफ्यूम की जब हम बॉटल, हम परफ्यूम की बॉटल खोलते हैं, हमने एक रूम में थे, परफ्यूम की बॉटल वहाँ पे खोली और उसकी फ्रेगनेंस जो है ऑल ओवर रूम में हो जाती है, तो वो क्यों हो जाती है हम वो देखेंगे, ठीक है। तो देखिए, when, when a perfume bottle is open When perfume bottle is op-, is open in one corner of a room, ठीक है, जब परफ्यूम की बॉटल एक रूम में ओपन करते हैं, इस fragrance in the whole room, इस fragrance in the whole room quickly, उसकी जो फ्रेगनेंस है वो पूरे रूम में बहुत जल्दी स्प्रेड हो जाती है, ठीक है। क्यों होती है? The particles of perfume move rapid, rapidly in all direction. जो Particles हैं परफ्यूम के, परफ्यूम क्या है? परफ्यूम भी एक मैटर है, ठीक है, तो उसके जो Particles हैं वो रैपिडली जो है मूव कर जाते हैं, चारों डायरेक्शंस में मूव कर जाते हैं and mix with the particles of air in the room, ठीक है। अब एयर क्या है? एयर भी तो हमारा मैटर है। जब परफ्यूम है, जो परफ्यूम हम मैटर है, तो हमारा एयर भी क्या है? मैटर है, ठीक है। तो परफ्यूम के जो Particles होते हैं ना बच्चों, जो परफ्यूम के Particles होते हैं वो पार्टिकल किसके साथ मिक्स हो जाते हैं? एयर की Particles के साथ, ठीक है। एयर के पार्टिकल के साथ इंटरमिक्स हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो परफ्यूम की फ्रेगनेंस है वो ऑल ओवर रूम में हमारे, हमारी हो जाती है, ठीक है। इस प्रोसेस को हम जो है डिफ्यूजन कहते हैं, ठीक। जो interchanging, intermixing of Particles जो होता है ना, इसको हम क्या कहते हैं? डिफ्यूजन बोलते हैं। तो एग्जैक्टली डिफ्यूजन की क्या प्रॉपर्टी है? डिफ्यूजन, द डिफ्यूजन की क्या प्रॉपर्टी है? The movement of, the movement of particle, particles from higher concentration to lower concentration means जब कोई Particles हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन मूव करता है तो उसे हम डिफ्यूजन बोलते हैं। और interchanging of particles of two different type of matter on their own, मतलब जो दो मैटर हैं उनके जो Particles हैं एक इंटरचेंज हो जाते हैं, मतलब एक दूसरे से मिल जाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? डिफ्यूजन बोलते हैं। जैसे हमने यहाँ पे देखा, यहाँ पे हमने क्या देखा, परफ्यूम, सॉरी, परफ्यूम, परफ्यूम के जो, परफ्यूम के, परफ्यूम के जो Particles थे वो क्या हुए, इंटरमिक्स हुए, एक दूसरे के साथ एक्सचेंज हुए एयर के पार्टिकल के साथ, जिसके वजह से जो है वो फ्रेगनेंस जो है ऑल ओवर जो है रूम में स्प्रेड हो गई, ठीक है। तो इस प्रोसेस को, इस फिनोमिना को हम क्या बोलेंगे, डिफ्यूजन, ठीक। नेक्स्ट हम देखते हैं थर्ड, इसकी Characteristics क्या था, the particle, the particle of matter attract each other, ठीक है। जो पार्टिकल मैटर है, matter is made up of, matter किससे बना है, पार्टिकल से बना है, ठीक है। तो पार्टिकल जो है मैटर के वो एक दूसरे के साथ अट्रैक्ट होते हैं, ठीक है। एक दूसरों के, एक दूसरों के, एक दूसरे के बीच में उनमें कुछ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है।
वो हम पढ़ेंगे। अब इसको हम देख लेते हैं एक एक्टिविटी से। इस एक्टिविटी को करने के लिए हम क्या करेंगे, कुछ मटेरियल लेंगे। हमें आयरन नेल लेने लिया हमने, आयरन नेल अपना जो कील जिसे हम बोलते हैं हमने वो लिया, कुछ चॉक्स के पीसेस लिए और आइस क्यूब, आइस क्यूब अपना जैसे बर्फ़ का टुकड़े जो होते हैं हमने वो लिया, ठीक है। एक हम हैमर लेंगे, तो इसको हम कैसे करेंगे, ठीक। If we take a piece of a chalk, ठीक है, हमने क्या लिया, चॉक लिया, चॉक लिया and iron, iron nail, iron nail लिया, ठीक है, हमने चॉक लिया, आयरन नेल लिया and cube of ice, ice को हमने लिया and beat them with a hammer, और इसको किस क्या किया हमने, हैमर से तोड़ा, ठीक है। We will find that it is very easy to break piece of chalk. हमने क्या देखा कि जब हमने हैमर किया तीनों को एक साथ, तो जो चॉक के जो पीसेस हैं, ठीक है, जो चॉक के पीसेस हैं वो बहुत जल्दी ब्रेक हो गए, छोटे-छोटे पार्टिकल्स में वो ब्रेक हो गए जब हमने एक ही, एक ही बार हैमर मारा, ठीक है। And it required more force to break a ice, ठीक है। हमने चॉक के पार्टिकल, चॉक जो है वो एक ही बार में जो है स्मॉल पार्टिकल में कन्वर्ट हो गया, और आइस को ब्रेक करने में हमें थोड़ा और फोर्स लगा, ठीक है, as compare to the chalk. Whereas iron nail does not break at all even, even apply a large force, ठीक है। तो ये जो आयरन नेल है इसमें हमने चॉक, चॉक में जितनी फोर्स लगाई और आइस क्यूब में जितनी फोर्स लगाई उससे ट्रिपल जो है फोर्स हमने हैमर से जो है आयरन नेल में लगाई, तो फिर भी जो है आयरन नेल ब्रेक नहीं हुआ। क्यों ब्रेक नहीं हुआ? क्योंकि आयरन नेल का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, ठीक है, जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है बिटवीन द पार्टिकल्स वो बहुत ज़्यादा है as compare to, uh, ice as well as chalk, ठीक है। जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है आयरन नेल का वो जो है चॉक से एज वेल एज अपना आइस क्यूब से सबसे ज़्यादा है, ठीक है। अब यही फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हम देखेंगे between solid, liquid and gas में, ठीक है। तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो सॉलिड में सबसे ज़्यादा होता है, तो आयरन नेल क्या था, आयरन नेल जो है हमारा सॉलिड तो है, इसीलिए जो है ये इतनी जल्दी हमने इसको तीन चार बार हैमर से बीट किया फिर भी ये, जो है ब्रेक नहीं हुआ, ठीक है। So force of attraction solid में सबसे ज़्यादा होता है, मिनिमम इन लिक्विड, सॉलिड से थोड़ा कम होगा लिक्विड में, और गैसेस में तो नेग्लिजिबल ना के बराबर होगा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। क्यों? क्योंकि जो गैस के जो पार्टिकल्स होते हैं ना वो बहुत ज़्यादा, काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस में होते हैं। एज मैंने आपको पहले बताया था, गैस के जो पार्टिकल्स होते हैं ना वो इतना ज़्यादा डिस्टेंस में होते हैं, उसमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कैसे होगा, ठीक है, as compare to liquid as well as solid.
नेक्स्ट हम देखें क्लासिफिकेशन ऑफ मैटर। इन मैटर को जो अभी हमने पीछे क्या पढ़ा, मैटर है, मैटर किससे बना हुआ है, पार्टिकल से, स्मॉल स्मॉल पार्टिकल से बना हुआ है। और फिर हमने उस पार्टिकल्स के कुछ Characteristics पढ़े, लाइक पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेस होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, वो एक दूसरे से अट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। और क्या पढ़ा हमने, और वो जल्दी जो है स्प्रेड हो जाते हैं, ठीक है। इंटरमिक्सिंग का हमने टॉपिक पढ़ा। तो अब हम देखेंगे जो मैटर है इनको तीन जो है, तीन पार्ट्स में जो है क्लासीफाई किया गया, ठीक है। तीन पार्ट्स में जो है क्लासीफाई किया गया। फर्स्ट जो है हमारा सॉलिड मैटर जो है सॉलिड होता है, मैटर की जो लिक्विड स्टेट, और थर्ड है हमारी गैस स्टेट, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन क्या हो किया गया मैटर का, कुछ मैटर्स को जो है सॉलिड में रखा गया, कुछ मैटर्स को लिक्विड में रखा गया और कुछ मैटर को जो है गैस फॉर्म में रखा गया। अब हम इसके example देखते हैं। जो सॉलिड है, जो मैटर, जो मैटर सॉलिड है उसके example क्या है, जैसे अपना ये हो गया शुगर हो गया, ठीक है, अपना आयरन नेल हो गया जो हमने पीछे एक एक्टिविटी परफॉर्म की थी, टेबल हो गया आपका, और आपका बेड हो गया, ठीक है, जो आपका बेड हो गया, सोफ़ा हो गया, रॉक्स हो गए, this all are the example of solid matter, ठीक है। किस चीज़ के example हैं ये सारे, सॉलिड मैटर के example हैं। अब हम लिक्विड, लिक्विड मैटर के, लिक्विड मैटर के example देखेंगे, जैसे अपना वाटर हो गया, ठीक है, एच टू ओ वाटर, ठीक है, वाटर हो गया, मिल्क हो गया, केरोसिन हो गया, ऑयल हो गया, पेट्रोल हो गया, अल्कोहल हो गया, this all are the example of liquid matter, ठीक है। ये किसके example है, लिक्विड मैटर के। थर्ड क्या है हमारा, थर्ड स्टेट, स्टेट कौन सी है मैटर की, गैस। तो गैस, गैस, गैस कौन से हैं जो मैटर हैं, लाइक अपना एयर हो गया, ऑक्सीजन हो गया, हाइड्रोजन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, this all are the example of gas, ठीक है। तो अभी हमने क्या पढ़ा, क्लासिफिकेशन पढ़ा मैटर का। मैटर जो है क्लासीफाई हुआ, क्लासीफाइड करा गया तीन कैटेगरी में, सॉलिड में करा गया, लिक्विड में करा गया और गैस में करा गया। फिर हमने उसके बारे में पढ़ा जो सॉलिड मैटर हैं उसके example देखें कि कौन-कौन से एग्जाम्पल्स होते हैं सॉलिड मैटर के, लिक्विड मैटर कौन से हो, कौन से हैं और उसके क्या-क्या एग्जाम्पल्स हैं, गैस मैटर कौन से हैं और उसके क्या-क्या example हैं। अब हम आगे क्या पढ़ेंगे, आगे हम पढ़ेंगे ये जो सॉलिड मैटर है ना, इनकी प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, इनकी भी अलग-अलग प्रॉपर्टीज़ को फर्दर डिवाइड किया गया है, हम देखते हैं नेक्स्ट। तो यहाँ है प्रॉपर्टी ऑफ सॉलिड मैटर, ठीक है। मैटर को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया और अब हम जो है उस, उसकी फर्स्ट प्रॉपर्टी पढ़ रहे हैं, सॉलिड जो मैटर है, जो सॉलिड है उसकी क्या प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो फर्स्ट क्या है हमारा, solid have a fixed shape and volume. कोई भी सॉलिड हम मेटल ले लेते हैं, ठीक है, चाहे वो कुछ भी हो, लाइक अपना सोफ़ा हो, अपना बेड हो, आयरन नेल हो, कुछ भी हो, उसका क्या होता है, फिक्स्ड शेप होती है और वॉल्यूम होता है। लाइक हम अपने घर का एग्जांपल ले लेते हैं। घर पे जो है हमारा सोफ़ा होता है, ठीक है, सोफ़े का क्या होता है, फिक्स शेप होता है, वॉल्यूम भी वो उतना ही कवर करता है। अगर उस सोफ़े को, अगर वो मैंने एक रूम में रखा हुआ है, ठीक है, उस रूम से हटा के मैं दूसरे रूम में रख दूँ तो उसमें भी उसकी जो शेप है वो वैसी ही रहेगी, ठीक है, और उसका वॉल्यूम भी जितना वो पहले वाले रूम में कवर कर रहा था वॉल्यूम, उतना ही वॉल्यूम वो दूसरे रूम में भी कवर करेगा। इससे हमें ये पता चलता है solid have a fixed shape and volume, ठीक है। नेक्स्ट ये आता है solids can not be compress, ठीक है, सॉलिड को हम कंप्रेस नहीं कर सकते हैं। अगर जैसे हम यहाँ पे एग्जांपल देखते हैं, ये एक ब्रिक है, ठीक है, ईंट जिसे हम बोलते हैं, ईंट को अगर मैं कंप्रेस करती हूँ, मतलब उसमें अगर कोई प्रेशर देती हूँ, उसे दबाती हूँ, तो क्या वो दबेगी? नहीं दबेगी। तो क्यों नहीं दबेगी? क्योंकि जो सॉलिड के Particles होते हैं ना, वो बहुत ज़्यादा एक दूसरे के पास पास होते हैं, उसमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इतना होता है कि वो इजीली अगर आप कुछ भी उन्हें तोड़ना भी चाहो, उन्हें ब्रेक करना भी चाहो, तो वो होंगे ही नहीं, ठीक है, वो होंगे ही नहीं। थर्ड क्या है, solid have a high density. तो डेंसिटी का ना बच्चों एक फॉर्मूला होता है, density equals to mass upon volume, ठीक है। तो जो सॉलिड है इन इसकी जो डेंसिटी होती है वो बहुत हाई होती है, ठीक। नेक्स्ट क्या है, सॉलिड do not flow. आपको पता है सॉलिड है तो वो उसमें फ्लूइड फ्लो की कैपेसिटी ही नहीं है, वो फ्लो हो ही नहीं सकता। फॉर एग्जांपल हम देख लेते हैं यहाँ पे आयरन नेल हो गया हमारा, ठीक है, और ये ब्रिक हो गई, ईंट हो गई, स्टोन हो गए, ठीक है, वुड हो गया, ये सारे क्या हैं, सॉलिड मैटर हैं, ये हमारे सारे सॉलिड मैटर हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम प्रॉपर्टी पढ़ेंगे, प्रॉपर्टी ऑफ लिक्विड। अभी हमने प्रॉपर्टी देखा सॉलिड का देखा, अब हम प्रॉपर्टी देखेंगे लिक्विड की। Liquid have a fixed, liquid have a fixed volume. Liquid क्या है, लिक्विड है, लिक्विड जिस लिक्विड का फिक्स वॉल्यूम है, but they do they have no fix shape, ठीक है। तो लिक्विड क्या है, लिक्विड का फिक्स वॉल्यूम है, but they have no fixed shape. Volume तो सेम है बट क्या है, शेप जो है फिक्स नहीं है। Fix liquid take the shape, sorry liquid take the shape of vessel in which they are placed, ठीक है। तो लिक्विड का क्या है, वॉल्यूम तो फिक्स्ड है, बस उसकी शेप फिक्स नहीं है। वो किसी भी, किसी भी जगह, किसी भी वेसल पे आप रखोगे वो उसी की शेप ले, लेगा। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे देखिए, मैंने ये तीन ग्लासेस लिए हैं जूस के, ठीक है।
ठीक है, तो मैंने क्या किया कि ये देखो, ये ग्लास है जो सिलेंड्रिकल फॉर्म में है और ये थोड़ा डिफरेंट हम ले लो, उसकी डिफरेंट शेप है। तो जैसे इसमें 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 जैसे हम लिक्विड मैंने इसमें डाला तो इस लिक्विड ने इस ग्लास की शेप ले ली और जब मैंने इस बाउल में डाला तो उसने वो इसकी शेप ले ली। और भी हम एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे हम ग्लास है घर पे, जो ग्लास हमारा रखा हुआ है, ठीक है, ग्लास है, उसमें हमने फिफ्टी एम एल वाटर डाला और एक बाउल ले लिया हमने, बाउल में हमने फिफ्टी एम एल वाटर डाला, ठीक है, दोनों के में हमने जो वॉल्यूम है वो सेम रखा, फिफ्टीन एम एल ही रखा, लेकिन जब वाटर हमने वो अपना वो ग्लास में डाला तो उसकी शेप डिफरेंट हो गई, ठीक है, और वही वाटर जब हमने एक बाउल में डाला तो उसकी शेप डिफरेंट हो गई। तो इससे हमें फाइनली पता चलता है कि लिक्विड है, लिक्विड का जो है फिक्स वॉल्यूम नहीं है, फिक्स वॉल्यूम है but they do not have a fix shape, उसकी शेप फिक्स नहीं है, वो हमेशा किसकी शेप लेता है, कंटेनर की शेप लेता है, जिससे जिसमें वो रखा जाता है हमेशा वो उसी की शेप लेता है, ठीक है। Liquid can not be compress, ठीक है, लिक्विड को हम कंप्रेस नहीं कर सकते, कोई भी लिक्विड है अगर हम उसको दबाते हैं तो वो दबेगा ही नहीं, ठीक है, लिक्विड को हम कंप्रेस नहीं कर सकते। नेक्स्ट क्या है, liquid do not fill the container, ठीक है, लिक्विड जो है कोई भी कंटेनर को कम्प्लीटली फिल नहीं करता। Liquid can flow easily, liquid जो है इजीली फ्लो कर जाता है। अगर हमने कहीं कोई भी ऐसा प्लेस है जहाँ पे हम कोई भी ऐसा स्ट्रेट प्लेस है, हम थोड़ा सा वहाँ पे पानी फेंक देते तो आपने देखा होगा वो बहुत जल्दी इजीली एक एक डायरेक्शन में आप पानी फेंकते हो वो फटाफट जो है दूसरी डायरेक्शन में भी पानी चला जाता है, ठीक है। तो liquid can be flow easily. For example हम लिक्विड मैटर के एग्जाम्पल देख लेते हैं, लाइक अपना मिल्क हो गया, जूस हो गया, पेट्रोल हो गया, इंक हो गया, वाटर हो गया, these all are the example of liquid matter, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं, सॉरी, प्रॉपर्टी ऑफ गैस, ठीक है। अभी हमने क्या देखा, सॉलिड का देखा प्रॉपर्टी, लिक्विड का देखा, अब हम गैस का देखेंगे, ठीक है। Gas have neither a fix shape nor volume, ठीक है। तो गैस का जो है फिक्स शेप भी नहीं होता है, फिक्स शेप भी नहीं होता है और ना ही उसका जो है वॉल्यूम होता है, ठीक। जैसे कोई भी हमने गैस लिया, लाइक हमने बैलून में अगर मैं एग्जांपल देखूं, बैलून में मैंने कुछ क्वांटिटी जो है गैस डाला, तो बैलून क्या है, बैलून ने उस, अगर वो बैलून छोटा है तो उसकी शेप ले ली, अगर कोई बैलून जो हार्ट शेप का है तो वो उसकी शेप ले लेगा। तो वॉल्यूम तो क्या है, गैस की भी जो है फिक्स शेप नहीं होता है, ना उसका वॉल्यूम होता है, ठीक है। Gain gas can be compress easily, gas जो है कंप्रेस हम इजीली कर सकते हैं, जबकि हमने सॉलिड और लिक्विड में देखा कि सॉलिड में हम कंप्रेस नहीं कर सकते, ना ही हम लिक्विड में कर सकते हैं, बट गैस को हम इजीली कंप्रेस कर सकते हैं। लाइक अपने घर में जो सिलेंडर आता है वो उसमें भी तो गैस कंप्रेस होके आती है, ठीक है, उसमें भी तो गैस कंप्रेस होके आ सक आती है। और अगर हम वैसे देखें पार्टिकल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, जो पार्टिकल्स हैं गैस के, ठीक है, पार्टिकल्स के बीच में काफ़ी स्पेस होता है, ठीक है, तो जब भी काफ़ी स्पेस होगा, काफ़ी दूर दूर हैं इसके पार्टिकल्स, ठीक है, तो जब भी हम इसको कंप्रेस करेंगे तो वो ईजिली जो है कंप्रेस हो जाते हैं, ठीक है, इसीलिए gas can be compress easily. Gas have a low, gas have a low high density, gas can fill the container easily. ये देखो जब हमें गैस ही जो सिलेंडर मिलता है ये पूरा कंटेनर को फिल कर लेता है इजीली, ठीक है। और gas can flow easily, gas जो है बहुत जल्दी इजीली फ्लो कर जाती है, ठीक। जैसे हम देखते हैं आप जैसे कभी खाना बना रहे हैं तो गैस लीक हो जाती है, तो गैस की जो फ्रेगनेंस है वो ऑल ओवर रूम में जो है इतनी जल्दी फैल जाती है। तो क्यों फैलती है? बिकॉज उसकी प्रॉपर्टी है गैस कैन फ्लो इजीली। तो हम इसकी एग्जांपल देख लेते हैं गैस के, गैस, गै, गैस के एयर हो गई हमारी, ऑक्सीजन हो गया, हाइड्रोजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, this all are the example of gas matter, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं, ठीक है, अभी हमने पढ़ा कि मैटर है, ठीक है, मैटर को फर्दर तीन पार्ट्स में कैटेगराइज किया गया, सॉलिड में किया गया, लिक्विड में करा गया, गैस में करा गया, ठीक है। फिर हमने उसकी प्रॉपर्टीज़ देखी कि सॉलिड में जो है काफ़ी कम, सॉलिड जो है कंप्रेस नहीं हो सकता, लिक्विड भी कंप्रेस नहीं हो सकता, लेकिन गैस कंप्रेस हो सकता है, ठीक है। उसके बाद हमने देखा कि सॉलिड जो है भाई, सॉलिड, सॉलिड जो मैटर्स होते हैं उन सबको हम क्या कर सकते हैं, सॉलिड को हम जो है इजीली, नेक्स्ट हम देखते हैं why solid, liquid and gas have a different property, ठीक है। अब हम यही देखेंगे कि सॉलिड, लिक्विड और गैस की डिफरेंट प्रॉपर्टी क्या है, क्यों है डिफरेंट प्रॉपर्टी। सॉलिड जो है, सॉलिड लिक्विड जो है कंप्रेस नहीं होता, जबकि गैस कंप्रेस हो जाती है। और सॉलिड क्या है, सॉलिड का खुद का फिक्स्ड शेप होता है, लेकिन लिक्विड का नहीं होता, गैस का नहीं होता। तो ये जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो डिफरेंट क्यों हैं, उसका क्या रीज़न है, हम ये देखेंगे, ठीक है। सो यहाँ पे हम देखेंगे the particle of matter are in kinetic theory. According to the kinetic theory of matter, the particle, the particle of matter are in continuously motion. हमने पढ़ा था जब हम प्रॉपर्टी पढ़ रहे थे पार्टिकल्स की, जो पार्टिकल्स होते हैं मैटर के वो क्या करते हैं, कंटिन्यूसली जो है मोशन में रहते हैं। तो कोई भी पार्टिकल अगर वो कंटिन्यूसली मोशन में है तो वो पोजेस करता है काइनेटिक एनर्जी, ठीक है, उसमें काइनेटिक एनर्जी होती है। Some force of attraction exist between the particle of matter.
कुछ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है पार्टिकल ऑफ मैटर में एग्जिट होती होती है मतलब, ठीक है। इस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को हम क्या कहेंगे, इंटर पार्टिकल फोर्स। इंटर मतलब एक एक मैटर का दूसरे मैटर के पार्टिकल्स के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है ना, जो पार्टिकल्स के बिटवीन जो अट्रैक्शन होता है उसको हम कहेंगे inter particle force. The force of attraction can hold the particle together, ठीक है, यही जो फोर्स है, the force of attraction can hold the particle together and control their movement, ठीक है। तो मेन रीज़न क्या है, जो सॉलिड लिक्विड गैस है उनकी प्रॉपर्टी डिफरेंट है। मेन रीज़न उनके उनके पार्टिकल्स हैं। लाइक सॉलिड में मैंने आपको बताया था कि उसके पार्टिकल्स जो हैं काफ़ी एक दूसरे के साथ चिपके फॉर्म में चिपके रहते हैं, ठीक है, काफ़ी एक दूसरे के साथ अटैच्ड होते हैं। लाइक इस फॉर्म में मैंने आपको बताया था, काफ़ी ज़्यादा एक दूसरे के साथ जो है पास पास होते हैं, ठीक है। और लिक्विड में क्या होता है, लिक्विड में थोड़ा वो इससे दूर दूर होते हैं, और गैस में जो है सबसे ज़्यादा दूर होते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस होता है। तो इन्हीं पार्टिकल्स के वजह से ये जो है उनकी प्रॉपर्टी डिफरेंट हो जाती है। अब सॉलिड है, सॉलिड के पार्टिकल्स क्या हैं, एकदम पास पास है, तो पास अगर पार्टिकल्स है तो उसमें जो है हमारा इंटर पार्टिकल फोर्स है, ठीक है, जो पार्टिकल टू पार्टिकल जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है ना वो सबसे ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। पार्टिकल्स टू पार्टिकल अगर जितने पार्टिकल क्लोज रहेंगे उतने ज़्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगी। अब उतनी ज़्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगी तो वो क्या करेंगे, अब उनकी जो मूवमेंट है वो भी कंट्रोल हो जाएगी। क्यों, उसमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा हो गई तो वो ईजिली मूव नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो मेन रीज़न यही है, यही है सॉलिड में जो है जो पार्टिकल्स है काफ़ी ज़्यादा कंबाइन रहते हैं, इसलिए उसकी जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो स्ट्रॉन्ग है और उसकी मूवमेंट जो है कम होती है पार्टिकल्स की। और लिक्विड में क्या है, force of attraction as compare to solid जो है कम है और उसकी जो मूवमेंट है वो भी जो है कम ज़्यादा होती है, ठीक है। और ऐसे ही अपना गैसेस में देखेंगे, गैसेस में जो पार्टिकल्स है काफ़ी दूर दूर रहते हैं, जिसकी वजह से उनकी जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है ना वो कम हो, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है कम हो जाती है, तो वो जो है रेंडमली मूव करने लगते हैं, ठीक है। तो मेन जो रीज़न है जिसकी वजह से solid liquid and solid liquid and gas की जो प्रॉपर्टी है वो डिफरेंट होती है, वो क्या है हमारा बेसिकली पार्टिकल्स, पार्टिकल्स के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ठीक है, inter particle force of attraction जो है वो ज़्यादा होता है, वो डिपेंड करता है, ठीक है। अब जैसे हम एग्जांपल देते हैं, अगर हम अपने घर पे दूध बना रहे हैं, दूध में चीनी मिक्स कर रहे हैं, ठीक है, मिल्क में हम चीनी शुगर मिक्स कर रहे हैं, तो अगर ठंडा मिल्क है, ठंडा मिल्क में अगर हम शुगर मिक्स करते हैं तो क्या होता है, वो जो है जो इजीली मिक्स नहीं होता है।
शुगर जो है मिल्क में इजीली मिक्स नहीं होता है। अगर वही अगर हम गर्म करके करें, मैं दूध गर्म कर रही हूँ उसी में मैंने जो है शुगर डाला तो वो जल्दी मिक्स हो जाता है। क्यों? क्यों? क्योंकि जब भी हम दूध गर्म करते हैं और जो मिल्क क्या है, मिल्क भी जो है हमारा मैटर है, उसके अंदर भी Particles हैं, ठीक है, उसके अंदर Particles हैं। जैसे ही मैंने मिल्क को गर्म किया, जैसे ही मैंने टेम्परेचर इंक्रीज़ किया मिल्क का, ठीक है, मिल्क का टेम्परेचर इंक्रीज़ हुआ, मिल्क का टेम्परेचर इंक्रीज़ हुआ तो मिल्क के अंदर जो Particles हैं उनका भी टेम्परेचर इंक्रीज़ हुआ। उनका टेम्परेचर इंक्रीज़ होने से क्या हुआ, जो काइनेटिक एनर्जी है वो भी इंक्रीज़ हुई। काइनेटिक एनर्जी कैसे इंक्रीज़ हुई, जब पार्टिकल का टेम्परेचर इंक्रीज़ हुआ तो वो उनके बीच में जो मूवमेंट है, Particles के बीच में जो मूवमेंट है वो भी फास्ट हो गई, जिसकी वजह से हमारा इंटर पार्टिकल जो फोर्स है, जो हमारे इंटर पार्टिकल फोर्स है वो ज़्यादा हो गई, ठीक है, जिसकी वजह से जो शुगर है वो जल्दी मिक्स हो गई। शुगर के, शुगर के जो Particles हैं और मिल्क के जो Particles हैं वो बहुत जल्दी जो है मिक्स हो गए, ठीक है। सो इससे हमें प्रूफ होता है कि जो है जो अगर हम टेम्परेचर इंक्रीज़ करेंगे, टेम्परेचर इंक्रीज़ करेंगे किसी भी सब्सटेंस का तो उसकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज़ होगी, काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज़ होगी तो इंटर मॉलिक्यूल इंटर पार्टिकल जो फोर्स है वो भी इंक्रीज़ हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं the following property of particle decide whether a given substance will exist solid, liquid और गैस। कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जिसकी वजह से हमें पता चलेगा वो जो सब्सटेंस है, कोई भी सब्सटेंस है वो सॉलिड में आएगा, या तो हम उसको कोई भी पार्ट, कोई भी सब्सटेंस है या तो हम उसको हम सॉलिड में रखेंगे, लिक्विड में रखेंगे या तो गैस में रखेंगे। उसकी जो है तीन प्रॉपर्टीज़ है, तो हम देखते हैं वो क्या है। The space between the particle, main जो है कोई भी हमने सब्सटेंस लिया वो सॉलिड में रखेंगे, हम उसे लिक्विड में रखेंगे, गैस में रखेंगे, तो उसको हम कैसे देखेंगे कि उसके बीच में, उसके बीच का space, the space between the particle are maximum in, sorry, the space between the particle are minimum in solid, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया था और ये पिक्चर में भी आप देख रहे हैं, ये जो सॉलिड है, ठीक है, ये जो सॉलिड है, सॉलिड के, सॉलिड के जो Particles हैं इनके बीच में देखो कितना कम स्पेस है। सारे पार्टिकल तो एक दूसरे से अटैच हैं, जिसकी वजह से फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा हो गई, इसलिए, इसलिए तो जब हमने उसको हैमर से तोड़ा आयरन नेल को, वो टूटा नहीं, ठीक है। और वही अगर हम लिक्विड में देखें तो लिक्विड के जो Particles हैं थोड़ा जो है सॉलिड के पार्टिकल से डिस्टेंस में है, इतना डिस्टेंस नहीं है लेकिन थोड़ा बहुत डिस्टेंस में है। और लिक्विड के Particles तो बहुत ही ज़्यादा डिस्टेंस में है, गैस फॉर्म में, सॉरी गैस फॉर्म में जो है Particles जो है काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस में है, ठीक है।
तो हम यहाँ पर देखते हैं the space between the particles are maximum in minimum in solid. तो जो स्पेस पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेस होता है सॉलिड में वो बहुत कम होता है। Little more in liquid, liquid में थोड़ा उससे ज़्यादा होगा space. And maximum in gas, तो गैस में सबसे ज़्यादा होता है, गैस में सबसे ज़्यादा होगा, उससे कम जो है हमारा लिक्विड में होगा और सबसे कम जो है हमारा सॉलिड में होगा, ठीक है। इसी के बिहाफ पे हम जो है किसी भी सब्सटेंस को रखेंगे वो सॉलिड में आएगा, लिक्विड में आएगा या गैस में आएगा। सेकेंड आता है the force of attraction between the particle. Second क्या डिसाइड करेगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, जो पार्टिकल्स हैं उसमें किस किसमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन सबसे ज़्यादा है, ठीक है। The force of attraction, the force of attraction between the particle are stronger in liquid, solid, sorry, the force of attraction between the particle are stronger in solid. Solid में आप जैसे ही देख रहे हैं फोर्स ऑफ अट्रैक्शन तो स्ट्रॉन्ग हो गई ना, क्योंकि पार्टिकल्स ही जब इतने क्लोज हैं उसके बीच में स्पेस ही नहीं है तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा हो गई, ठीक है। और लेस इन लिक्विड, ठीक है, उससे कम जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन किस कम होगा लिक्विड में, क्योंकि लिक्विड के जो पार्टिकल्स हैं, लिक्विड के जो पार्टिकल्स हैं वो सॉलिड के पार्टिकल्स से थोड़ा दूर दूर हैं, ठीक है, तो उसमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन थोड़ा कम होगा। और negligible in gas, force of attraction जो है गैस में सबसे नेग्लिजिबल होगा। क्यों? क्योंकि उसके जो पार्टिकल्स हैं उनके बीच में जो डिस्टेंस है वो बहुत ही ज़्यादा है, इसीलिए, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, the amount of the movement of particle, ठीक है। मूवमेंट ऑफ पार्टिकल हम देखेंगे कौन सा पार्टिकल कहाँ पे मूवमेंट सबसे ज़्यादा होती है। The movement of particle is minimum in solid, ठीक है, मीन सॉलिड में जो है मिनिमम होगी किसी पार्टिकल्स को मूव करने में। क्यों? क्योंकि सॉलिड जो है, सॉलिड के जो पार्टिकल है बहुत पास हैं, उसमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इतना ज़्यादा है तो वो मूव कहाँ से करेंगे, तो सबसे कम होती है सॉलिड में, थोड़ी उससे ज़्यादा होगी, उससे उससे ज़्यादा होगी लिक्विड में। लिक्विड में मोर इन लिक्विड, लिक्विड में जो है ज़्यादा होगी क्योंकि उसके पार्टिकल जो है थोड़े डिस्टेंस में है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन थोड़ा कम है एज़ कंपेयर टू सॉलिड। और ठीक है, मैक्सिमम इन गैस, गैस में सबसे ज़्यादा होगी फोर्स ऑफ सॉरी काइनेट अपना मूवमेंट, क्योंकि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है गैस में है ही नहीं, पार्टिकल्स जो है इतनी दूर दूर है। तो देखा जाए देखा जाए तो मूवमेंट जो है सबसे ज़्यादा किस में होती है, हमारी मूवमेंट काइनेटिक एनर्जी जो है, मूवमेंट ऑफ पार्टिकल्स जो है सबसे ज़्यादा हमारा जो है गैस में होता है, उसके बाद जो है लिक्विड में होता है और सबसे कम जो है सॉलिड में होता है। ये भी अब डिपेंड करता है अपना कि हमारे उसमें जो पार्टिकल्स है वो उसको कैसे अरेंज किया गया। गैस फॉर्म में जो है काफ़ी दूर दूर हैं, लिक्विड फॉर्म में थोड़ा उससे पास है और सॉलिड में तो एकदम ही पास है, जो डिस्टेंस ही नहीं है, ठीक है।
नेक्स्ट हम देखते हैं activity to show that solid liquid can not be compress but gas can be compress. ठीक है, इस एक्टिविटी के थ्रू हमें पता चलेगा जो हमने पहले पढ़ा कि सॉलिड लिक्विड तो कंप्रेस नहीं हो सकते बट गैस को हम कंप्रेस कर सकते हैं। इस लिक्विड को, इस एक्टिविटी को करने के लिए हमें कुछ रिक्वायरमेंट है मटेरियल का, वो चाहिए होगा। हमें क्या चाहिए होगा, हमें एक सिरिंज चाहिए होगा, ठीक है, एक रबर कॉक चाहिए होगा, कॉमन सॉल्ट चाहिए होगा, वाटर चाहिए होगा, ठीक है, वाटर चाहिए होगा और वेट चाहिए होगा। ठीक है, तो अब हम देखते हैं इसके बिहाफ से कि कैसे पता चलेगा कि सॉलिड लिक्विड जो है कंप्रेस नहीं हो सकता बट गैस जो है कंप्रेस हो सकती है। हाँ, तो हमने क्या लिया, हमने क्या किया, सिरिंज ली, ठीक है, सिरिंज ली और उसे इंजेक्शन जिसे हम बोलते हैं इंजेक्शन लिया, उसके नीचे से जो सुई जो होती है उसको निकाल दिया और उस सुई निकालने के बाद जो है नीचे का जो उसका जो नीचे जो होल होता है ना उसको कवर कर दिया इस कॉक से, ठीक है, इसमें कॉक लगा दी और फिर जो है इस सिरिंज को हमने फिल किया कॉमन सॉल्ट से। तो फर्स्ट हमने क्या किया, फर्स्ट एक्टिविटी में हमने जो है इसको हमने आ, फिल किया सिरिंज को कॉमन सॉल्ट से। फिर क्या किया, हमने इस पिस्टन को प्रेस किया, मतलब इसमें थोड़ा वेट दिया और ऑब्ज़र्व किया कि क्या ये सॉल्ट जिसका कुछ जो है वॉल्यूम था, क्या वो वॉल्यूम कम हुआ, ठीक है। तो हमने ऑब्ज़र्व किया कि जो वॉल्यूम पहले था उस वो वॉल्यूम ही रहा। जब हमने उसमें फोर्स अप्लाई की, कुछ वेट डाला, तो उसका जो है स्पेस जो है कम नहीं हुआ। तो इस, ठीक है, फर्स्ट एक्टिविटी में हमें ये पता चला। सेकंड एक्टिविटी में हमने क्या किया, उसी उसमें से जो फर्स्ट एक्टिविटी में जैसे हमने ये कॉमन सॉल्ट डाला हुआ था, एन ए सी एल डाला हुआ था, सेकंड उसमें हमने जो है वाटर डाला, ठीक है, सेकंड उसमें वाटर डाला और फिर उसमें अप्लाई किया फोर्स ऊपर से। थर्ड उसमें हमने क्या लिया, गैस लिया, ठीक है, और गैस गैस लिया और फिर उस, उसमें जो है अप्लाई किया फोर्स। तो क्या हुआ, हमने क्या ऑब्जर्व किया, जब हमने ऑब्जर्व किया, जब हमने फर्स्ट सिरिंज में जो है प्रेशर अप्लाई किया तो जो volume of N A C L, N A C L हमारा कॉमन सॉल्ट होता है, इन दिस सिरिंज, सिरिंज में जो वॉल्यूम है वो जो है रिड्यूस नहीं हुआ, वॉल्यूम जो है उतना का उतना ही रहा, वो बिल्कुल चेंज नहीं हुआ, ठीक है। और जबकि, और इसका मतलब क्या है कि जो सॉलिड कॉमन सॉल्ट क्या है, सॉल्ट हमारा क्या किस स्टेट में हम रखेंगे, हम सॉलिड स्टेट में रखेंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो सॉल्ट है, ठीक है, उसको हम जो सॉल्ट है और जो सॉलिड सब्सटेंस है हम उसको कंप्रेस नहीं कर सकते, जिससे हमारा ये तो क्लियर हो गया कि जो सॉलिड है उसको हम कंप्रेस नहीं कर सकते, उसको हम कंप्रेस नहीं कर सकते, ये हमें किससे, फर्स्ट एक्टिविटी से पता चला, ठीक है। सेकेंड एक्टिविटी अगर हम देखें, सेकेंड में जो हमने लिया वाटर, वाटर वाटर में जब हमने प्रेशर अप्लाई किया, ठीक है, तो हमने क्या देखा कि उसका जो, उसका भी वॉल्यूम जो है रिड्यूस नहीं हुआ, वो एज इट इज़ का एज इट इज़ ही रहा। तो इससे हमें ये प्रूफ हुआ लिक्विड जो है लिक्विड जो है कंप्रेस नहीं हो सकता, ठीक है, लिक्विड जो है कंप्रेस नहीं हो सकता, इससे हमें ये पता चला। थर्ड में हमने क्या किया, जो गैस थी, ठीक है, गैस थी, गैस को कंप्रेस किया, क्योंकि आपको पता है कि गैस में, गैस के जो पार्टिकल्स होते हैं उसमें काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस होता है, तो गैस जो है इजीली कंप्रेस हो जाएगी। तो जैसे ही हमने उसको कंप्रेस किया तो उसका कुछ वॉल्यूम पहले था, उसके बाद जो है उसका वॉल्यूम इतना हो गया। तो इससे हमें ये प्रूफ हुआ कि गैस कैन बी कंप्रेस, ठीक है, गैस जो है कंप्रेस हो सकती है, जबकि हमारा सॉलिड लिक्विड जो है कंप्रेस नहीं होगा। क्यों? क्योंकि उसके सॉलिड में जो है पार्टिकल्स जो है काफ़ी ज़्यादा एक दूसरे के साथ चिपके हैं, तो उसमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, इसलिए वो नहीं होगा। सॉलिड और लिक्विड में दोनों में ही कंप्रेस नहीं होगा, जबकि गैस में वो हो गया। क्यों? क्योंकि जो गैस के जो पार्टिकल्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस में रहते हैं, जिसकी वजह से उनकी जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो कम है as compare to solid as well as gas, ठीक है, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट अब हमारा है डिफ्यूजन, ठीक है। तो डिफ्यूजन क्या होता है हम देखते हैं, इसका डेफिनेशन क्या होता है डिफ्यूजन का। The movement of particle, the movement of particle occur from higher concentration to lower concentration और intermixing of particle of two different type of matter on their own is called diffusion, ठीक है। डिफ्यूजन क्या होता है, जब पार्टिकल्स की, जब पार्टिकल्स की मूवमेंट होने लगती है, मूवमेंट करते हैं वो from higher concentration, higher concentration से टू लोअर कंसंट्रेशन की तरफ। मतलब कोई भी पार्टिकल अगर मूव करता है higher concentration to lower concentration, और उसमें क्या होता है intermixing of particle, intermixing particle, intermixing of particle होगा। कौन से पार्टिकल की इंटरमिक्सिंग होगी, two different type of matter, दो कोई मैटर है उन दोनों के बीच में इंटरमिक्सिंग, पार्टिकल्स की बीच में इंटरमिक्सिंग होगा, उसको हम कहते हैं डिफ्यूजन, ठीक है। ये जैसे हम, हम एग्जांपल ले लेते हैं परफ्यूम का। परफ्यूम की बॉटल, जैसे हम एक रूम में हैं, परफ्यूम का ढक्कन हम वहाँ पे ओपन करेंगे तो उसका जो फ्रेगनेंस है वो ऑल ओवर रूम में स्प्रेड हो जाता है। तो वो कैसे होता है, परफ्यूम के जो पार्टिकल्स हैं, ठीक है, परफ्यूम के पार्टिकल जो है एयर के पार्टिकल्स के साथ इंटरमिक्स हो जाता है, जिसकी वजह से वो ऑल ओवर रूम में जो है डिफ्यूज़ हो जाता है, फैल जाता है उसकी फ्रेगनेंस, ठीक। अब यही अब हम आगे पढ़ेंगे कि ये जो डिफ्यूजन है लिक्विड में क्या उसका प्रोसेस रहता है, रेट क्या रहता है, सॉलिड में क्या कितना रहता है और गैसेस में क्या रहता है, ठीक है। तो फर्स्ट है डिफ्यूजन इन गैस। तो हम ये देखेंगे डिफ्यूजन जो है गैस में कैसा होता है और कितना फास्ट होता है, कितना स्लो होता है, ठीक है।
The diffusion of gas is very fast, ठीक है, गैस में जो डिफ्यूजन होती है वो बहुत ज़्यादा फास्ट होती है because the particle because the particle of gas move very fast, ठीक है, पार्टिकल ऑफ गैस जो है वो बहुत जल्दी मूव करते हैं, ठीक है, इसलिए जो है डिफ्यूजन उसमें फास्ट होता है। और पार्टिकल्स जो मैंने आपको बताया था कि जो गैस के जो पार्टिकल्स हैं उनके बीच में स्पेस काफ़ी ज़्यादा होता है, ठीक है, जिसके वजह से उनकी मूवमेंट बहुत जल्दी होती है, इसीलिए जो है उनका रेट ऑफ डिफ्यूजन जो है वो हाई होता है, ठीक है। ये जैसे पार्टिकल्स हैं उसके गैसेस के, ठीक, तो इसमें क्या है रेट पार्टिकल्स काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस में है, डिस्टेंस के ज़्यादा डिस्टेंस होने के कारण जो है इनमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी कम है, ठीक है, फोर्स ऑफ डिस्टेंस ज़्यादा है, ठीक है, डिस्टेंस ज़्यादा है, डिस्टेंस ज़्यादा है, डिस्टेंस ज़्यादा होने की वजह से जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है बिटवीन दी पार्टिकल्स जो है वो कम हो गई, जिसकी वजह से हमारा जो है डिफ्यूजन, ठीक है, डिफ्यूजन जो है इंक्रीज हो गया, ठीक। ये क्या किस में हुआ हमारा, गैस में हमारा। अब यही हम जो है लिक्विड में देखते हैं, ठीक है। Diffusion in liquid, the rate of diffusion in is minimum as compare to gas. Rate of diffusion जो है कम होता है, कम होता है लिक्विड में एज कंपेयर टू गैस, ठीक है। जो रेट ऑफ डिफ्यूजन है वो लिक्विड में कम होगा, थोड़ा कम होगा गैस से। क्यों क्यों? क्योंकि जो लिक्विड के जो पार्टिकल होते हैं उनके बीच में इतना ज़्यादा डिस्टेंस नहीं होता, पार्टिकल्स पार्टिकल्स के बीच में इतना ज़्यादा डिस्टेंस नहीं होता है, ठीक है। लाइक दिस, ये लिक्विड के पार्टिकल्स हैं, इसमें ज़्यादा डिस्टेंस नहीं होता, बहुत कम डिस्टेंस होता है। तो क्या होता है, डिस्टेंस ज़्यादा नहीं है, डिस्टेंस कम है, ठीक है, डिस्टेंस क्या है, कम है। डिस्टेंस डिस्टेंस कम होने के वजह से जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है पार्टिकल टू पार्टिकल्स के बीच में, जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है एज कंपेयर टू गैस के पार्टिकल्स में जितनी थी वो उसमें ज़्यादा है, ठीक है। सॉलिड में, लिक्विड में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है पार्टिकल्स के बीच में थोड़ी ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू गैस, जिसकी वजह से हमारा जो है डिफ्यूजन जो है वो लेस है, कम है एज़ कंपेयर टू गैस, ठीक है। ये अब नेक्स्ट हम देखते हैं diffusion in solid. The rate of diffusion is slow as compare to liquid as well as gas, ठीक है। तो रेट ऑफ डिफ्यूजन जो है सॉलिड में बहुत कम होता है एज़ कंपेयर अगर हम उसको करते हैं लिक्विड से और गैस से। क्यों? क्योंकि मैंने आप, आप ही आपने देखा जो लिक्विड में जो पार्टिकल्स, गैसेस में जो पार्टिकल्स होते हैं वो काफ़ी काफ़ी डिस्टेंस में होते हैं, लाइक ऐसे काफ़ी काफ़ी डिस्टेंस में है, ठीक है। इसके वजह से इनका डिस्टेंस ज़्यादा होने की वजह से इनका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है ज़्यादा हो, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम हो गया। वैसे ही अगर हम गैस में, लिक्विड में देखते हैं तो लिक्विड में डिस्टेंस जो है कम होता है एज़ कंपेयर टू गैस, ठीक है, डिस्टेंस कम है। और वही अगर हम मैं सॉलिड में देखूंगी, सॉलिड में जो है अपना एकदम जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत क्लोज क्लोज होते हैं, डिस्टेंस होता ही नहीं है, बहुत कम डिस्टेंस होता है, जिसकी वजह से डिस्टेंस जो है कम हुआ, सॉलिड में बहुत कम होता है, पार्टिकल्स बहुत एक दूसरे के साथ चिपके होते हैं, कंजस्टेड होते हैं, जिसके वजह से उनके उन बिटवीन पार्टिकल्स टू पार्टिकल, जो पार्टिकल टू पार्टिकल है उसमें फोर्स ऑफ इंट्रैक्शन क्या हो गया, इंक्रीज हो गया, ठीक है, डिस्टेंस कम हुआ, फोर्स ऑफ इंट्रैक्शन इंक्रीज हुआ, फोर्स ऑफ इंट्रैक्शन इंक्रीज होने की वजह से जो रेट ऑफ डिफ्यूजन है, ठीक है, जो रेट ऑफ डिफ्यूजन है वो हमारा क्या हो गया, कम हो गया, ठीक है। तो बेसिकली जो रेट ऑफ डिफ्यूजन है डिपेंड करता है डिस्टेंस बिटवीन द पार्टिकल्स और उसका स्ट्रेंथ, फोर्स कितना है, कितना एक दूसरे से एक, एक, एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल से कितना जो है टाइटली बाउंड है, ठीक। नेक्स्ट हम देख लेते हैं change of state of matter, ठीक है, यहाँ पे हम देख लेते हैं change of state of matter. अब मैंने आपको बताया था स्टेट, स्टेट ऑफ मैटर जो है तीन है, एक हमारा सॉलिड है, ठीक है, एक हमारा सॉलिड था, एक लिक्विड था और एक क्या है गैस था। तीन स्टेट थी मैटर की, ठीक है। वही अब हम डिस्कस करेंगे कि लाइक अब उन तीन स्टेट्स का, सॉलिड, लिक्विड, गैस का अगर हम टेम्परेचर इंक्रीज़ करते हैं, कोई भी फिजिकल चेंज करते हैं, टेम्परेचर इंक्रीज़ करते हैं, प्रेशर इंक्रीज़ करते हैं, तो उससे क्या इफेक्ट पड़ता है इन पे, ठीक। तो हमारा फर्स्ट है, हम देखेंगे effect of change in temperature, ठीक है। इन मैटर पे, स्टेट ऑफ मैटर पे अगर हम टेम्परेचर इंक्रीज़ करेंगे या कम करेंगे, कम करेंगे, ज़्यादा करेंगे तो क्या इफेक्ट पड़ता है, क्या होता है उसमें। तो इसमें हम फर्स्ट पढ़ेंगे सॉलिड टू लिक्विड चेंज। जब कोई भी सब्सटेंस को अगर हम सॉलिड से लिक्विड में चेंज करते हैं तो क्या होता है। हम एक एग्जांपल ले लेते हैं, हम अपने घर पे आइस रखते हैं, ठीक है, हम अपने फ्रिज के अंदर आइस जमाने के लिए रखते हैं और उस आइस को अगर हम अपने फ्रिज से बाहर रख दें थोड़ी देर के लिए तो वो मेल्ट हो जाता है, ठीक। तो वो क्यों होता है, वो हम उस, उस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे Melting Point. कोई भी सब्सटेंस जब वो सॉलिड में था, सॉलिड स्टेट में था, उसके बाद वो लिक्विड स्टेट में चला गया, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, Melting Point बोलेंगे, ठीक है। तो हम देखेंगे Melting Point का क्या डेफिनेशन होता है। The substance at which, the substance at which solid change into a liquid, ठीक है, तो सॉलिड किस में चेंज हुआ, लिक्विड में चेंज हुआ, is called melting point of a substance. उस सब्सटेंस का Melting Point होता है। जैसे हम देखते हैं melting point of ice is zero degree, ठीक है, आइस का Melting Point क्या है, ज़ीरो डिग्री है।
वेयर एज वैक्स का जो है Melting Point कितना है, 63 डिग्री। वैसे ही आयरन का जो Melting Point कितना है, 1535 डिग्री सेल्सियस। अब ये जो डिग्री सेल्सियस है, ठीक है, ये जो डिग्री सेल्सियस है ये एसआई यूनिट है टेम्परेचर की। जब भी हम कुछ भी लिखते हैं कि ये कोई भी सब्सटेंस है उसका, अ, Melting Point, Boiling Point इतना है, तो हम लिखेंगे 27 डिग्री सेल्सियस, या कुछ और होता है लाइक 100 डिग्री सेल्सियस। तो डिग्री सेल्सियस क्या है, ये है एसआई यूनिट है टेम्परेचर की, ठीक। अब डिफरेंट डिफरेंट सब्सटेंस है हमारे पास, जैसे आइस हो गया, वैक्स हो गया, आयरन हो गया, और अपना हम और कुछ देख लेते हैं लाइक, uh, कुछ भी हम देख लेते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट जो भी सब्सटेंस होते हैं उन सबका जो है Melting Point डिफरेंट होता है। वो डिपेंड करता है उसके, उसके अंदर जो Particles हैं, कोई भी मैटर है उसके अंदर जो Particles हैं उसकी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कितना है, ठीक है, कितने टाइटली जो है उसके पार्टिकल जो है एक दूसरे के साथ अटैच हैं। जैसे आयरन है, यहाँ पे आप देख रहे हो आयरन है, आयरन का जो है Melting Point आइस से कितना ज़्यादा है, क्यों? आयरन जो है बहुत सॉलिड होता है, ठीक है, उसके जो Particles हैं वो एक दूसरे के साथ जो है इतनी टाइटली कम, अ, इतनी टाइटली कंबाइन होते हैं, उसका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होता है। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होने की वजह से उसमें क्या हुआ, उसका Melting Point जो है ज़्यादा हो गया। उसको आयरन को मेल्ट करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, बिकॉज उसका क्या फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, उसके Particles जो है काफ़ी टाइटली एक दूसरे के साथ कंबाइन है, ठीक। नेक्स्ट हम देखते हैं लिक्विड टू गैस चेंज। जब हम कोई भी स्टेट, अगर हम लिक्विड स्टेट कोई भी सब्सटेंस अगर हम लिक्विड से गैस में चेंज करते हैं तो क्या होता है, कोई भी सब्सटेंस को अगर हम, ठीक है, कोई भी सब्सटेंस को अगर हम लिक्विड टू गैस चेंज करते हैं तो उसको हम कहते हैं Boiling Point. क्या बोलेंगे, Boiling Point. तो Boiling Point की एग्जैक्टली डेफिनेशन क्या है, the process in which liquid substance change into a gas rapidly on heating, ठीक है, कोई भी ऐसा सब्सटेंस, ठीक है, कोई भी ऐसा सब्सटेंस जिसको, जो, जो है लिक्विड स्टेट, लिक्विड से डायरेक्टली गैस में चेंज हो जाता है ऑन हीटिंग, ठीक है, उसको हम बोलेंगे Boiling Point. फॉर एग्जांपल हम अल्कोहल का Boiling Point देखें तो 78 डिग्री सेल्सियस, सेल्सियस है, ठीक है। वैसे ही अगर हम वाटर का देखें तो उसका जो है 100 डिग्री सेल्सियस है। तो ये भी डिपेंड करता है कि उसका स्ट्रक्चर कैसा है, उसका लाइक उसमें उसके Particles पे डिपेंड करता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कितनी है उन Particles की, इस पे डिपेंड करता है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं गैस टू लिक्विड, अब किसी भी सब्सटेंस को, कोई भी ऐसा सब्सटेंस जो गैस से डायरेक्टली लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है उसको हम क्या कहते हैं, Condensation. तो इस Condensation को समझने के लिए हम एक एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं। इस एक्टिविटी को के लिए हमें क्या है, कुछ मटेरियल की रिक्वायरमेंट है। लाइक ये केटल आप देख रहे हैं इमेज में, केटल है, ठीक है, ये केटल है और एक नीचे बर्नर लगाया हुआ है, ठीक है। तो जब भी हम चाय बनाते हैं, लाइक अगर हम चाय बना रहे हैं, ठीक है, चाय हम केटल में बना रहे हैं, उसे हम गर्म कर रहे हैं, तो उसमें से कुछ भाप निकलेगा, ठीक है, कुछ वेपर्स निकलेंगे, जैसे ये निकल रही हैं वेपर्स निकलेंगे। उस वेपर्स के ऊपर जो वेपर्स निकल रही हैं उसके ऊपर अगर हम कोई भी प्लेट लगा दें, ठीक है, तो आप उस प्लेट में देखोगे जब वो वेपर्स निकल रही हैं, ठीक है, वो भाप, वो वेपर्स निकली और वो वेपर्स को हमने आ, आगे इन्वायरमेंट में नहीं जाने दिया, उसमें जो है हमने प्लेट लगा दी, ठीक है, तो वो जो वेपर्स है अगेन जो है लिक्विड में कन्वर्ट हो जाती है। तो क्या हुआ, यहाँ से हमने गर्म करा, चाय बना, चाय, चाय को गर्म किया, चाय गर्म होने की वजह से उसमें से क्या निकला, वेपर निकली। वेपर क्या होता है, हमारा गैस होता है, गैस से डायरेक्टली हमारा लिक्विड में कन्वर्ट हो गया। उसमें हमने यहाँ पे जो है प्लेट लगा दी, जिसके वजह से वेपर जो है हमारे सराउंडिंग में नहीं जा पाई और यहीं पे वो जो है कन्वर्ट हो गई लिक्विड में, ठीक है। नॉर्मली अगर आप अपने घर पे भी जैसे चाय बनाएंगे, फ्राई पैन में आप चाय बना रहे हैं, ठीक है, उसमें जब वेपर्स, जब उसमें से भाप निकलने लगती है, आप उसके ऊपर कोई भी प्लेट रख दो थोड़ी देर के लिए, ठीक है, पाँच मिनट के लिए या लाइक टू मिनट्स के लिए, उसके बाद आप वो प्लेट उठा के देखेंगे ना, तो आप उसमें, उस प्लेट में नीचे की साइड जो है बहुत पानी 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 दिखेगा। क्यों? वो जो वेपर्स निकली वो कैसे, वो जो है कन्वर्ट हो गई लिक्विड में। इस प्रोसेस को क्या बोला जाता है, उसको बोला, बोला जाता है Condensation, ठीक है। The process, the process in which gas, gas क्या होता है, हमारा वेपर होता है, vapour change into a liquid is called condensation. इस प्रोसेस को बोला जाता है हमारा Condensation. नेक्स्ट हम देखते हैं लिक्विड टू सॉलिड, ठीक है। अभी हमने देखा गैस टू लिक्विड, अब हम देखेंगे liquid to solid. Liquid to solid को हम लिक्विड को हम सॉलिड में कैसे कन्वर्ट करते हैं। जब कोई भी सब्सटेंस को हम चेंज करते हैं लिक्विड टू सॉलिड, उस प्रोसेस को हम कहते हैं फ्रीजिंग, ठीक है, क्या कहते हैं, फ्रीजिंग। तो इसकी हम डेफिनेशन देख लेते हैं। The process of changing a liquid into a solid by cooling is called freezing, ठीक। जैसे हम इसमें नॉर्मली हम अपने डे टू डे लाइफ में हम आइस देख लेते हैं। हम जब आइस को जमाते हैं, ठीक है, आइस को जब हम जमाते हैं तो कैसे जमाते हैं, हम पानी लेते हैं एक बाउल में, ठीक है, एक बाउल में पानी लिया और उसको हम जो है डायरेक्टली फ्रिज में रख देते हैं। पानी जो है लिक्विड फॉर्म में है, ठीक, और जब हमने उसको फ्रिज में रखा, उसको हमने कम से कम तीन चार घंटे बाद देखा तो वो सॉलिड में चेंज हो जाता है, वो आइस में चेंज हो जाता है। तो इसको, इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं फ्रीजिंग, ठीक। नेक्स्ट हम देखते हैं Sublimation, ठीक है। Sublimation क्या होता है, Sublimation की अब हम डेफिनेशन देखते हैं यहाँ पे।
The the change of solid state, कोई भी solid change of solid state directly to gaseous state without going through liquid state, ठीक है। तो Sublimation क्या होता है, डायरेक्ट कोई भी सब्सटेंस जो है सॉलिड से, ठीक है, सॉलिड से वो डायरेक्टली जो है गैस में कन्वर्ट हो गया, सॉलिड से डायरेक्टली वो गैस में कन्वर्ट हो गया without going through liquid state, वो लिक्विड स्टेट में गया ही नहीं, ठीक, तो उसे हम कहेंगे Sublimation, ठीक। लाइक अपना मैं आपको बताती हूँ, सॉलिड से क्या हुआ, सॉलिड से वो डायरेक्टली कन्वर्ट किस में हुआ, गैसेस फॉर्म में हुआ, वो जो है अपना लिक्विड फॉर्म में नहीं गया, डायरेक्ट गैस में गया, उसे हम कहेंगे Sublimation. और the change of the change of gas state directly to solid without going through a liquid state, मतलब वो इसका वाइसा वर्सा हो गया, ठीक। लाइक अपना यहाँ पे हमने देखा कि सॉलिड जो है डायरेक्टली जो है गैसेस में चेंज हो गया, वो लिक्विड में नहीं गया। और फिर नेक्स्ट ये भी होता है गैसेस जो है डायरेक्टली सॉलिड में चेंज हो गया, लिक्विड स्टेट में नहीं गया। इस होल प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, Sublimation, इसको हम कहते हैं Sublimation. तो इसको हम समझते हैं एक एक्टिविटी के थ्रू, ठीक है। इस एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए हमें कुछ रिक्वायरमेंट होगा, ठीक। तो हमें क्या चाहिए इसमें, इसमें हमें बर्नर चाहिए, ये जो आप नीचे देख रहे हैं ये बर्नर है, ठीक है। एक स्टैंड चाहिए, ये एक स्टैंड है, ठीक। ये हमें, ये हमें, हमें एल्युमिनियम क्लोराइड चाहिए, ठीक है। एक हमें कॉटन प्लग चाहिए, नीचे हमें चाइना डिश चाहिए, और ये हम फनल लेंगे, ठीक है, फनल लेंगे। आपने फनल देखा ही होगा नॉर्मली, ठीक है। तो ये ये चीज़ें हमें रिक्वायरमेंट है। अब इसको हम देखेंगे कि क्या होता है, ठीक। अब हमने क्या किया, हमने ये बर्नर लिया, बर्नर के ऊपर हमने जो फनल है, ये फनल है, ठीक, इस फनल को हमने इन्वर्टेड करके रख दिया, मतलब उल्टा करके रख दिया चाइना डिश के, चाइना डिश के ऊपर। चाइना डिश में हमारा क्या रखा हुआ है, चाइना डिश में हमारा रखा हुआ है एल्यूमिनियम क्लोराइड, ठीक है, एल्यूमिनियम क्लोराइड रखा हुआ है। और, और इस फनल को हमने जो है आगे उसका जो माउथ है वो क्लोज़ कर दिया, ठीक, माउथ जो है हमने क्लोज़ कर दिया, ठीक है, कॉटन प्लग से क्लोज, क्लोज कर दिया उसका, उसका कॉटन प्लग से क्लोज कर दिया। तो उसके बाद हमने क्या देखा, ऑन हीटिंग एल्यूमिनियम क्लोराइड, जब हमने ये एल्यूमिनियम क्लोराइड को हीट किया, converted into a water vapour, ये जो एल्यूमिनियम क्लोराइड है, ये जो यहाँ पे प्रेजेंट है, ये वाटर वेपर में कन्वर्ट हो गया, ठीक, ये वाटर वेपर में कन्वर्ट हो गया। उसके बाद वाटर वेपर में कन्वर्ट हो गया, वाटर वेपर अपना गैस हुआ, ठीक है, गैस में कन्वर्ट हो गया। दिस वेपर राइज अप, ये ये जो वेपर्स निकली इसमें से, जो भी वेपर्स हैं ये ऊपर पहुंची, Rise up and get converted into aluminium chloride. ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, जो हमारा एल्यूमिनियम क्लोराइड था, जो हमारा एल्यूमिनियम क्लोराइड था ये सॉलिड फॉर्म में था। ठीक है, सॉलिड फॉर्म में था, इसको हमने जब हीट किया, बर्नर से हीट किया तो ये वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हुआ। ठीक है, अब ये वेपर जो है बाहर जो है निकल नहीं सकती क्योंकि यहाँ पे हमने कॉटन प्लग लगा रखा है, इसलिए ये जो वेपर्स है ये अंदर ही रही। ठीक है, अंदर रही। यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ सॉलिड, यहाँ पे जो स्टेट चेंज हुआ, जो हमारा एल्यूमिनियम था, एल्यूमिनियम क्लोराइड था वो सॉलिड था, उसको हमने हीट किया तो वेपर में आया, मतलब वो अपना चेंज हुआ गैसेस में। ठीक, जो हमने यहाँ पे पढ़ा था substance change of solid state directly to gaseous state, तो यहाँ पे यही हुआ। उसके बाद ये जो वेपर्स हैं बाहर नहीं निकल सकती थी क्योंकि हमने कॉटन से इसका माउथ बंद कर रखा था, तो वो वेपर्स जो हैं साइड में जो है यहाँ पे ये साइड साइड में जो है चिपक गई, यहाँ पे चिपक गई। ठीक है, जिसकी वजह से एल्यूमिनियम क्लोराइड जो था इन वेपर्स में वो जो है यहाँ पे साइड साइड में आपके जो फनल है उसके साइड साइड में यहाँ पे जो है ठंडा होके यहाँ पे डिपॉजिट हो गया। तो यहाँ पे जो डिपॉजिट हुआ हमने क्या देखा, यहाँ पे क्या हुआ कि ये जो सॉलिड था, कि ये जो गैस था, वेपर जो हमारी निकली, ठीक है, वेपर क्या थी हमारी गैस थी, वो डायरेक्टली कन्वर्ट किस में हो गई, अगेन सॉलिड स्टेट में हो गई, एल्यूमिनियम क्लोराइड बन गया। ठीक, तो यही है, इसी प्रोसेस को हम कहेंगे Sublimation. ठीक है, कि the change of state, change of solid state directly to gaseous state. ठीक है, एल्यूमिनियम क्लोराइड जो है वेपर में जब कन्वर्ट हुआ तो हमने देखा solid to gas, gas state में चेंज हुआ, लिक्विड में नहीं गया। उसके बाद जो वेपर्स थी वो जो वेपर्स निकली वो अगेन जो है एल्यूमिनियम क्लोराइड जो है अगेन वेपर्स थी वो साइड फनल के साइड साइड में डिपॉजिट मतलब रह गई, जिसके वजह से जो एल्यूमिनियम क्लोराइड था वो फनल के साइड साइड में रहा। तो उससे हमने ऑब्जर्व किया जो गैस स्टेट है डायरेक्टली कन्वर्ट हो गई सॉलिड स्टेट में without going through liquid state. ठीक है, इस, इस पूरे प्रोसेस को हम बोलेंगे Sublimation. नेक्स्ट हम देखते हैं effect of change in pressure. अभी हमने सारा देखा टेम्परेचर के वजह से जो भी चेंजेस हुआ, Boiling Point, अपना Melting Point हो गया, ये सब हमने पढ़ा जो हमने टेम्परेचर के चेंज के थ्रू पढ़ा। अब हम देखेंगे प्रेशर से, प्रेशर में क्या, प्रेशर को चेंज करने से तीन State of Matter में क्या इफेक्ट पड़ता है। ठीक, gas can be liquefy, gas can be liquefy By applying pressure and low temperature. जो गैस हमने पहले पढ़ा था कि गैस की प्रॉपर्टीज़ में पढ़ा था कि गैस को हम कंप्रेस कर सकते हैं, ठीक है, गैस गैस को हम कंप्रेस कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं गैस कैन बी लिक्विफाइड, गैस को हम लिक्विड फॉर्म में भी लगा ला सकते हैं बाय अप्लाइंग प्रेशर। अब अगर उसमें हम प्रेशर अप्लाई करेंगे एंड लो टेम्परेचर अप्लाई करेंगे, वो कैसे हम देख लेते हैं। हमने एक एक्टिविटी परफॉर्म करेंगे यहाँ पे। यहाँ पे हमने क्या लिया, यहाँ पे हमने एक सिलेंडर लिया और यहाँ पे गैस गैस ली, ठीक है, और यहाँ पे हमने पिस्टन लिया ताकि हम फोर्स जब अप्लाई करेंगे तो हम इसको ऑब्जर्व कर सके। तो हमने क्या देखा कि जब हमने इस सिलेंडर पे, सिलेंडर के अंदर जो गैस डाल रखी है, इसमें हमने जब कुछ प्रेशर गैस डाल रखी है, इसमें कुछ हमने प्रेशर अप्लाई किया तो इसके जो गैस के पार्टिकल थे वो काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस में थे। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस में थे, काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस में थे। और जो है जब हमने उसको कंप्रेस किया, जब हमने उसको कंप्रेस किया तो उसके पार्टिकल जो है पास पास आ गए, क्लोज हो गए, ठीक है। उसके बाद हमने उसको थोड़ा ठंडा किया, ठंडा होने के बाद उसमें हमने अगेन कंप्रेस किया तो वो जो पार्टिकल्स हैं, जो जो Particles हैं वो और क्लोज आ गए और क्लोज आने की वजह से वो है लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो गए, ठीक है, ये लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो गए। इसके बाद अगर हम ये जो है गैस में था, गैस से जो है हमारा जो है डायरेक्टली लिक्विड फॉर्म में आ गया। अगर हम इसका प्रेशर जो है, इसमें जो हमने प्रेशर जो ज़्यादा लगा रखा है थोड़ा कम करेंगे, ठीक है, इसका प्रेशर कम करेंगे तो ये जो है थोड़ा कम करेंगे तो ये जो है सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। अब हम यहाँ पे देखते हैं कैसे। अब जो हम देखते हैं regular day to day life में एग्जांपल हम देखेंगे, जैसे अपना एलपीजी हो गया। एलपीजी की फुल फॉर्म क्या होती है? Liquid petroleum gas. तो लिक्विड पेट्रोलियम गैस कैसे बनती है? लिक्विड पेट्रोलियम गैस भी इसी फॉर्म में बनती है। उसमें कुछ थोड़ा सा प्रेशर दिया जाता है, कंप्रेस किया जाता है, जो जिसमें जिसके थ्रू जो है वो गैस जो है लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। और हम ऑक्सीजन देखते हैं, ऑक्सीजन जो हमारे हॉस्पिटल्स में जाती है, हॉस्पिटल्स में वो कैसे जाती है, उसको सिलेंडर में रखा जाता है, सिलेंडर में उसे जो है उसको कंप्रेस किया जाता है, ठीक है, कंप्रेस करके उसको रखा जाता है, जिसके वजह से जिसके थ्रू वो इजीली कैरी कर सके। सेकंड हमारा हो गया C N G. C N G का फुल फॉर्म क्या हो गया? Compressed natural gas. बच्चों ये आपके पेपर में भी आ सकता है, what is the full form of C N G and L P G. Compressed natural gas. Compressed natural gas जो है हम नॉर्मली देखते हैं जो व्हीकल्स हैं उसमें यूज़ होती है, ये नेचुरल गैस है, ठीक है। नेक्स्ट अब हम देखते हैं Evaporation.
Evaporation का हम देखते हैं, Evaporation की क्या डेफिनेशन है। The process in which liquid change into a vapour, वो प्रोसेस जिसमें लिक्विड जो है चेंज हो जाता है वेपर में even below its boiling point is called evaporation. ठीक है, तो कोई भी ऐसा सब्सट-, कोई भी ऐसा सब्सटेंस जो लिक्विड में चेंज, सॉरी, जो वो प्रोसेस, वो प्रोसेस इन विच लिक्विड जो है हमारा वेपर में चेंज हो जाता है even below its boiling point, उस सब्सटेंस का बिलो पॉइंट Boiling Point जितना था, लाइक वाटर है, ठीक है, वाटर जो है डायरेक्टली वेपर में अगर चेंज हो जाता है और अपने टेम्परेचर जो Boiling Point है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस उससे कम होता है, उस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, Evaporation. ठीक, जैसे हम अपने घर पे देख लेते हैं, अब ठीक है, Evaporation बोलेंगे। Evaporation में हम जो है लाइक अब हम देखते हैं, हमने एक बीकर लिया, ठीक है, तो उसमें जो है फिफ्टी एम एल वाटर डाला, ठीक, हाँ, तो अब ये जो Evaporation है इसके कुछ फैक्टर हैं, फैक्टर इफेक्टिंग Evaporation हम देखेंगे। इसके तीन फैक्ट, चार फैक्टर हैं, इसको हम पढ़ेंगे। तो इसके क्या क्या फैक्टर है। फर्स्ट फैक्टर है इसका टेम्परेचर, ठीक है, तो टेम्परेचर इसका फर्स्ट फैक्टर है। तो टेम्परेचर कैसे इफेक्ट करता है Evaporation को हम देखेंगे। जैसे हमने एक बाउल लिया, ठीक है, एक बाउल लिया या फिर एक कोई ग्लास लिया, दो ग्लास लिए, दोनों में जो है हमने फिफ्टी एम एल जो है वाटर डाला, ठीक है, फिफ्टी एम एल वाटर डाला। एक ग्लास को हमने जो है सनलाइट पे रख दिया, एक ग्लास को हमने सनलाइट में रख दिया और दूसरे ग्लास को हमने जो है फ्रिज में रख दिया, ठीक है। कुछ दिन तक टू लाइक टू से थ्री डेज़ हमने ऐसे ही रखा और उसके बाद हमने ऑब्ज़र्व किया। तो हम क्या ऑब्ज़र्व करेंगे कि ये जो सनलाइट में जो हमारा पानी पड़ा हुआ था ना फिफ्टी एम एल, इसका जो है वॉल्यूम, इसका ये पानी कम हो गया, ये फोर्टी एम एल रहा, ठीक है। तो वो क्यों रहा, क्योंकि जो टेम्परेचर है, टेम्परेचर ज़्यादा इंक्रीज़ होने से जो है Evaporation जो है वाटर का जल्दी हो गया। और यहाँ पे जो फ्रिज है, फ्रिज में टेम्परेचर जो था कम था, हमारा टेम्परेचर कम था, इस वजह से जो है Evaporation जो है स्लो हो गया, ठीक। और यहाँ पे था सनलाइट में क्या था, टेम्परेचर जो है ज़्यादा था, टेम्परेचर ज़्यादा था, जिसके वजह से जो है हमारा Evaporation जो है फास्ट हुआ। तो इस वजह से जो है टेम्परेचर भी मेन रोल करता है Evaporation में। टेम्परेचर ज़्यादा होगा, टेम्परेचर अगर टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो Evaporation जो है हमारा ज़्यादा होगा, अगर टेम्परेचर कम होगा तो Evaporation जो है, रेट ऑफ Evaporation जो है वो भी कम होगा, ठीक। नेक्स्ट हम देखते हैं सरफेस एरिया। सरफेस एरिया कैसे इफेक्ट करता है Evaporation में। लाइक हमने, हमने दो चीज़ लिया, एक हमने ग्लास लिया, ठीक, एक हमने ग्लास लिया, और एक हमने बाउल लिया, ठीक है, दोनों में हमने कुछ एम एल वाटर डाला, ठीक है, कुछ एम एल वाटर डाला, तो उसको भी हमने जो है फोर टू फाइव डेज़ ऐसे ही रखा। फोर टू फाइव डेज़ के बाद हम ऑब्ज़र्व करेंगे कि जो हमारा बाउल में जो वाटर पड़ा हुआ था वो जल्दी इवेपोरेट हो गया। क्यों? क्योंकि इसका जो सरफेस है, ये जो सरफेस है वो ग्लास के सरफेस से ज़्यादा है, इसके वजह से जो है Evaporation इसमें ज़्यादा हुआ, ठीक है। तो ऐसे ही सरफेस एरिया, ऐसे ही, ऐसे ही हमारा जो अगर सरफेस एरिया, सरफेस एरिया अगर ज़्यादा होगा तो Evaporation जो है जल्दी होगा, और अगर सरफेस एरिया कम है तो Evaporation भी जो है कम होगा, ठीक। नेक्स्ट हम देख लेते हैं ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी में हम देखते हैं, ह्यूमिडिटी में क्या होता है, बेसिकली क्या होता है, प्रेजेंस ऑफ वाटर Particles या वेपर Particles इन एयर, ठीक है। ह्यूमिडिटी में वेपर Particles और वाटर Particles को हम देखते हैं, ठीक। लाइक हम जैसे अगर हमारा हम एग्जांपल के थ्रू देखते हैं, समर सीज़न में, समर सीज़न में, समर सीज़न में, समर सीज़न लाइक हमारा मई टू जून में हम देखते हैं कि हमें जो स्वेटिंग होता है, जो पसीना निकलता है, वो बहुत जल्दी जो है सूख जाता है। वही अगर हम रेनी सीज़न में देखेंगे तो पसीना जो है इतनी जल्दी नहीं सूखता। तो क्यों, इसका रीज़न क्या है? जो मई और जून में जो ह्यूमिडिटी होती है और जो वाटर और जो वेपर पार्टिकल होते हैं, वेट, वेपर जो Particles होते हैं वो कम होते हैं, ठीक है, जिसके वजह से रेट ऑफ Evaporation जो है मैक्सिमम हो जाता है, ठीक। और वैसे ही रेनी सीज़न में जो है वेपर पार्टिकल ज़्यादा होते हैं, वेपर पार्टिकल ज़्यादा होने की वजह से हमें चिपचिपा फील होता है, स्टिकी फील होता है, जिसकी वजह से रेट ऑफ Evaporation जो है वो जो है हमारा लो हो जाता है। इसी, इसी की वजह से रेनी सीज़न में हमारा जो, हमें जो स्वेटिंग होता है वो जल्दी जो है ड्राई नहीं हो पाता, और गर्मियों में हमें जो स्वेटिंग होता है वो बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है। ऐसे ही अगर हम विंड का एग्जांपल देखें, फोर्थ वन इज़ विंड. जब हम गर्मियाँ होती हैं, हमने कपड़े सूखने, सुखाने डाले होते हैं, तो गर्मियों में क्या होता है, गर्मियों में हमारे कपड़े जल्दी सूख जाते हैं क्योंकि उसमें वाटर Particles जो हैं, वेपर्स जो हैं और हवा जो है वो बहुत जल्दी चलती है, इसकी वजह से जो है हमारे कपड़े जल्दी ड्राई हो जाते हैं। और यही अगर हम जो है विंटर में डालते हैं, विंटर में हवा तेज़ नहीं चलती है तो हमारे कपड़े जो है जल्दी नहीं सूखते हैं, ठीक है। तो जैसे अगर विंड की, विंड ज़्यादा होगी तो रेट ऑफ Evaporation, जो हमारे कपड़े सूखे थे उसमें रेट ऑफ Evaporation क्या हो गया, हाई हो गया। अगर विंड की स्पीड अगर स्लो होगी तो रेट ऑफ Evaporation भी क्या होगा, स्लो होगा, ठीक।
नेक्स्ट हम देखते हैं Evaporation ऑलवेज कॉस्ट कूलिंग, ठीक है। ये जो Evaporation होती है ये हमेशा कूल, कूलिंग, कूलिंग, इसकी वजह से जो है कूलिंग होती है। हम ये हम देखते हैं the cooling caused by evaporation is based on the fact that when a liquid is, when liquid is evaporate, take latent heat from, latent heat of evaporation from surroundings which on lose, losing get cooled, ठीक है। तो हम क्या देख रहे हैं यहाँ पे, Evaporation, Evaporation के वजह से जो कूलिंग होती है उसका क्या फैक्ट है, उसका क्या फैक्ट है, व्हेन लिक्विड इज इवेपोरेट, जब कोई भी लिक्विड इवेपोरेट होता है तो वो क्या करता है, latent heat, latent heat from surrounding, वो सराउंडिंग से लेटेंट हीट लेके, ठीक है, सराउंडिंग ने क्या लेटेंट हीट लेके वो लिक्विड को दे देता है। मीन्स सराउंडिंग ने क्या किया, अपनी हीट जो है लिक्विड को दे दी, और सराउंडिंग जो है अपनी हीट देने के कारण, अपनी इसने जो हीट ट्रांसफ़र करी उसके कारण जो सराउंडिंग्स हैं वो क्या हो गई, ठंडी हो गई। क्या हो गई, ठंडी हो गई। इसको हम, हम देख लेते हैं बाय थ्रू एग्जाम्पल के थ्रू, ठीक है। लाइक हमने सैनिटाइज़र जो आजकल नॉर्मली घर में मिल जाता है, सैनिटाइज़र जब हम अपने हाथ में रब करते हैं, ठीक, जब हमने सैनिटाइज़र रब किया उसके थोड़ी देर बाद हम देखते हैं हमारे हैंड जो है एकदम ठंडे हो जाते हैं। तो उसका, उसका कारण क्या है, उसका कारण भी Evaporation है। लाइक जब हमने सैनिटाइज़र अपने हैंड में अप्लाई किया तो हमारे हैंड की जो हीट होती है ना वो जो है ट्रांसफ़र हो जाती है सैनिटाइज़र में, वो सैनिटाइज़र के पार्टिकल ले लेते हैं, इवेपोरेट हो जाती है वो, और उस Evaporation होने के वजह से हमारी हीट, हमारे हैंड की हीट Evaporation होने के वजह से हमारे हैंड जो है ठंडे हो जाते हैं, ठीक है। ऐसी ही हमारा समर में जो हमें स्वेटिंग होती है, ठीक है, हमें जब स्वेटिंग होती है और जब हवा चलती है तो हमें बहुत ठंडा फील होता है। वो भी कैसे होता है, हमारी जो बॉडी की हीट है वो जो है इन्वायरमेंट में चला जाता है, वो विंड में चले, इवेपोरेट हो जाती है, ठीक है। और वो Evaporation होने के वजह से हमारी बॉडी की हीट इवेपोरेट होने के वजह से हमें जो है ठंडा फील होता है, ठीक। Thanks for guys watching my video. अगर आपको इसमें इस चैप्टर में कोई क्वेरी है तो आप मुझे मेल कर सकते हैं। मेरी मेल आईडी है iampoonam2991@gmail.com। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई तो आप प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.